तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास दो ही क्वेशन है ज्यादा नहीं है मेंस लेवल रीजिनिंग मतलब कि आज हम पजल नहीं करने वाले हैं पजल के अलावा कुछ नए टाइप के question जो की एक्जाम में पूछे जा सकते हैं या फिर पिछले कुछ सालों में पूछे गए हैं तो उस टाइप के question हम करने वाले हैं तो यह एक question है दोस्तों जो कि अराण दोस्तों जोस्तों एक बाले हैं तो उसका है जो है कि अब ही तक तो बन जाना चाहिए था क्योंकि दो नंबर के लिए इससे जाधा अगर आप समय देंगे तो कोई फाइदा नहीं है एक्जाम में एप्रॉक्स दो ड्हाई मिनट हो चुके हैं क्या बोल रहा है यहां पर सबसे पहले तो पढ़के समझना है कि करना क्या है हमको सम वर्ट सर गिवन एंड एक्कॉर्ड इस स्टेप्स आर गिवन अवेर्ड वर्ड इस डिकोड़ेड मतलब हमको यहां पर यह कुछ वर्ड दिये हुए इन वर्ड को कोड में स्टेप वन स्टेप टू स्टेप थरी में कनवर्ट किया गया है तो हमको लॉजिक फाइंड करना है कि क्या लॉजिक है यह लॉजिक जो है लाखो करोडो पैटन के हो सकते हमको नहीं पता हमको देख प्रज़ना है एक्जाम में कि यहां से यहां पर क्या किया गया है और यहां से यहां पर क्या किया गया है तो दोस्तों कभी भी एक चीज़ को याद रखिए अगर words को words में ही मतलब letters को letters में ही अगर convert कर रहा है मतलब definitely आपको ABCD की जरुवत पढ़ने वाली है अगर आपको याद है बहुत अच्छी बात है अगर याद नहीं है तो लिख लेते हैं तो चलो यहां पर मैं लिख लेता हूँ कि यहां साइड में मैं लिख लेता हूँ कि इसमें अब हमको numbers की भी ज़रुत पढ़ सकती है तो इसके numbers भी लिख लेंगे 1234567 अब देखे दोस्तों ध्यान से यहां पर क्या दिया हुआ हार्मनी दिया हुआ है आपको तो पहले तो यहां पर हम इस मतलब लैटर को एक एक लैटर को देखते हैं कि इसमें क्या changes हो रहे हैं तो एच जो है वो एक्स बन चुका है इसको एक काम करते हैं यहां पर लिख लेते हैं कितने कितने लैटर के वर्ड हैं वो भी देख लेते हैं तीन तीन शे साथ तीन तीन शे तीन नौ तीन तीन शे और एक साथ तो साथ वाले दो और नौ वाला एक मतलब हम बोल सकते हैं दोस्तों कि यह जो है वो इसका है अगर यह नौ लेटर का है तो यह नौ लेटर वाला जो होगा डेफिनिटली वो कोड इसका होगा हंडेट परसेंट होगा दूसरी चीज क्या है दोस्तों अगर यह साथ लेटर वाला है तो यह साथ लेटर वाला इसका हो सकता है लेकिन नहीं होगा क्यों क्यों कि भई एच यहां भी दिख रहा है यहां भी एच दिख रहा है मतलब डेफिनिटली यह वाले का कोड यह तो ये तो confirm है, कि इसका code ये तो नहीं हो सकता, तो इसका code ये हो जाएगा, तो इस code की नीचे मैं ये वाले को note करूँगा, क्या हो जाएगा भी, S, Z, I, N, L, M, B, N, L, M, B, अब दोस्तों ये clearly यहाँ पर दिख रहा है, कि भई, H का opposite letter S होता है, तो इसने just opposite letter यहाँ पर बनाया है ठेक है, A का opposite Z होता है, R का opposite देखो, I दिख रहा है, यह देखो, R का opposite I होता है, मतलब इसने क्या किया है, सारे के सारे जितने भी words दिये हुए थे पहली line में, उसमें क्या किया है, इसने हर letter को opposite कर दिया है, यहाँ तक तो सबको समाझ में आ गया होगा, तो अगर आपसे तो courage bravery को आपको सबसे पहले step 1 में convert करना पड़ेगा, मतलब कि उसको just opposite letter में note करना पड़ेगा, तो चलो सबसे पहले इसके opposite letters note कर लेते हम यहाँ पर courage bravery का, तो C का देखते जाओ, यहाँ पर फटा-फट ऐसे देखते जाएंगे, तो X हो गया, उसके बाद O का opposite क्या है, L, U क opposite है, F, R का opposite है, I, A का Z, G का T, और E का V, ठीक है, तो यह courage हो गया, bravery को देखते हैं, bravery का क्या हो जाएगा, Y, R का हो जाएगा, यहां गया, R का हो जाएगा, I, A का Z, V का हो जाएगा, E, R का हो जाएगा, I, और Y का हो जाएगा, B, सही है, एक बढ़ चेक कर लीजे, दोस्तों, हो सकता है, मुझसे गलती हो जाए, तो एक बढ़ चेक कर लीजे, जिन्हों ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पांच लग सब्सक्राइबर होने वाले दोस्तों थोड़ा सा योगदान दे दिजिएगा सब्सक्राइब करके सही है वीका लिखो अच्छा ए की जगह वी आएगा तो यहां पर वी भी आएगा दोस्तों वी आई भी होगा अखरी में एक मिनट रुको में इसको ठीक कर देता हूँ वी आई भी अब ठीक है अब देखो दोस्तों दूसरे स्टेप में क्या कर रहा है आपको ये चीज को पहचानना है तो दूसरे स्टेप में क्या कर रहा है पहचानने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों फिर से वही चीज बात हो जाएगी भी total number of letters count करो तभी समझ में आएगा कि किसका code कौन सा है तो यहाँ पर देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 मतलब हम बोल सकते हैं कि इसका code जो है वो ये वाला हो रहा है इस वाले का code ये वाला बनने वाला है ये चीज़ हम confirm बोल सकते हैं तो भई X की जगह पे Z आ गया तो देखो X की जगह पे Z मतलब हम बोल सकते हैं कि second to right मतलब second next वाला X के बाद Y आता है Y के बाद Z आता है तो हम बोल सकते हैं कि दो letter आगे की तरफ आपको बढ़ना है प्लस 2 जैसा कि लिख रहे हैं काफी लोग प्लस 2 तो भई अगर यहाँ पर देखो X में प्लस 2 करेंगे तो Z आ जाता है Z में प्लस 2 करोगे तो पहले A आएगा फिर B आएगा तो यह देखो B दिख रहा है यहाँ पर K में प्लस 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा K में प्लस 2 करेंगे तो M होता है यह देखो यहाँ पर M दिख रहा है, मतलब दोस्तों इसमें भी चेक कर लेते हैं, H, H में प्लस टू करो भई, H में प्लस टू करोगे तो J होता है, यह देखो J दिख रहा है, Z में प्लस टू करोगे तो B होता है, यह देखो B दिख रहा है, मतलब प्लस टू करना है सभी में, तो इस वाले में भी हम plus 2 करते जाएंगे, चलो plus 2 करते जाएंगे भी, यहाँ पर देखो, x की जगह पे क्या हो जाएगा, z हो जाएगा, l के जगह में क्या हो जाएगा, m, n, f, g, h, i, j, k, z का b, t, u, v, v, w, x, यही बनेगा, चेक कर लो भी और बता दो गलती है तो, y से बन जाएगा, a, i में plus 2 करेंगे, तो k हो जाएगा, z हो जाएगा, b, e, f, g, v, w, x, i, j, k, p, c, d, यही बन रहा है तो यह हो गया हमारा step number 2, अब देखो दोस्तो step number 3 आपको बनाना है, तो क्या करना है बही, step number 3 में देखो क्या हो रहा है यहाँ पर तो यहाँ पर दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ, हमको एक, एक लेटर दिख रहा है, आखरी में, p, p, और n, और hash, star, star, तो यह star, star और hash, तो दोस्तों, हम easily समझ शकते हैं, कि यहाँ पर वाविल से start हो रहा है तो हम बोल सकते हैं hash होगा और consonant से start हो रहा है तो बोल सकते हैं कि यहाँ पर start होगा ऐसा बोल सकते हैं जरूरी नहीं है कि यही logic होगा logic कुछ भी हो सकता है तो सोचना है हमको और दिमाग लगाना है तो देखते हैं और क्या हो सकता है तो बिल्कुल दोस्तों ऐसा मुझे लग रहा है कि हाँ यही होना चाहिए कि यह देखो यह वाला भी हमारा क्या है एक कॉंसोनेंट से स्टार्ट हो रहा है एक वाविल से स्टार्ट हो रहा है तो हम बोल सकते हैं कि यह वाला जो होगा है यह वोविल दिख रहा है तो वोविल के लिए हैश होगा तो हम इसके लिए बोल सकते हैं कि इसके लिए हैश यूज होगा यह कॉंसोनेंट से स्टार्ट हो रहा है तो कॉंसोनेंट वाले दो थे यह देखो जे और जेड एक मिनट तीन तीन छे तीन नौ नौ वाला हाँ ठीक है ठीक है तो दोस्तों ये चीज हमको पता चल गी कि वाविल के लिए हैश और कॉंसोनेंट के लिए स्टार बोल सकते हैं ऐसा अच्छा कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि सर नाइन वाले जो है नाइन लेटर जिसमें हैं उसके लिए हैश यूस किया गया है की दो में स्टार ईूस किया गया है तो दोस्तों यहां पर भी आप देखो न फिर यहां पर कितने लेटर इन थीन ठीन शे साथ ही समझ में और यहां पर आप एसा ले लोगे कि टो टूटल दोनों ही 7-7 letter के है तो यहां तो दोनों ही जगा पे star star होना चाहिए बट option में तो हमको ऐसा नहीं दिख रहा तो definitely देखो दोस्तों कुछ ना कुछ ऐसा link दिया रहता है link क्या दिया हुआ है देखो यहां पर दो आपको तो इससे हमको समझ में आ जाएगा कि किसके लिए क्या use किया गया है ठीक है तो यह चीज हमारा अभी तक तो सही है हमको यह तो पता चल लिया कि इसके लिए star है इसके लिए hash है यह तो confirm है आगे और देखते हैं कि number कैसे आ रहा है और यह letter कैसे आ रहा है सोचो थोड़ा दिमाग लगाओ दोस्तों देखो यहाँ पर भी P है यहाँ पर भी P है यहाँ पर भी P है तो अब हमको यह चीज देखना है कि इसमें common क्या चीज दिखरी है आपको इसमें common क्या चीज दिखरी है आपको यह देखो यह वाला जो दिखरा है आपको total यह hash वाला किसके लिए है वावल वाले के लिए मन्दब इसके लिए hash है मैं यहाँ लिख देता हूँ इसके लिए use किया गया है स्टार जो है दोस्तों वह स्टार इसके लिए भी हो सकता था स्टार इसके लिए भी हो सकता था तो आपको यह देखना है कि इस वाले से इस वाले में या फिर इस वाले में कुछ common दिख रहा है क्या चलो देखते है यू जे जेड कुछ common नहीं है B, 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 तीनों में B common है, हम बोल सकते हैं, हाँ भी B common हो सकता है, चलो लिख लेते हैं B, उसके बाद देखो दोस्तो, K, K, M, मतलब इसमें K है, इसमें K है, ये दोनों में K common दिख रहा है हमको, हम K को भी ले सकते हैं, K भी कुछ K से related हो सकता है, उसके बाद देखो P, Z, I, भी नहीं है, D, P, B, कुछ नहीं, कुछ भी common नहीं दिख रहा है, तो हम इन दोनों से related कुछ ना कुछ तो बन रहा होगा, चलो देखते हैं, क्या common बन रहा है इसमें तो इसमें दोस्तों ये चीज़ दिख रही है, कि ये देखो K का opposite P दिखता है, यहाँ पर भी देखो K का opposite P दिख रहा है आपको, यहाँ पर देखो M का opposite N दिख रहा है आपको, तो हम ऐसा बोल सकते हैं, कि third letter का opposite होगा, चेक करके देखते हैं, option में ऐसा कुछ दिख रहा है यहां अगर third letter का opposite हम देखते हैं तो h का opposite होता है s इस तरफ लिखना था ठीक है इधर लिख देते हैं इस वाले में देखो third letter b, b का opposite क्या है y तो आप अपने options में check करो क्या आपको कहीं पर s star या y hash दिख रहा है तो देखो यहां पर s star y hash, s hash y, मतलब हर जगा s और y यूज़ किया गया है मतलब definitely हमने जो logic समझा वो 100% correct है इतना clear है सभी को अगर सारे ही option में आपको s और y दिख रहा है मतलब definitely हमने s और y जो निकाला है बिल्कुल सही निकाला है अब बचता है सिर्फ और सिर्फ नंबर तो नंबर को देखेंगे दोस्तो 17 12 11 सोचो क्या हो सकता है सोचो दिमाग लगाओ 17 12 11 17 12 11 कहीं न कहीं इनके numbers को add करके निकाला गया होगा तो देखो भई इनके numbers को हम पहले क्या करेंगे note कर देते हैं ठीक है सबसे पहले मैं क्या करूँगा किसी भी एक के numbers को note कर देते हैं जैसे यह वाले के पूरे number में लिख लेता हूँ तो यू का number कितना है देखो यू का number है 21 ठीक है उसके बाद देखो B, K, P, N तो B का है 2 K का है 11 उसके बाद P का है 16 N का 14 उसके बाद O और D, O का है 15 और D का कितना है, D का है 4 अब इन numbers से दोस्तों देखो कि कही पर भी कुछ भी add करके क्या 17 number आपको मिल रहा है, देखो यहाँ पर कुछ add करके 17 आपको मिल रहा है 21 में कुछ भी add करके 17 नहीं मिलता है 21 में 4 को माइनस करके 17 मिलता है, मतलब एक logic यह बन सकता है कि शुरू और आखरी वाले को difference निकालेंगे जो number बचे का वो होगा यह एक logic बन सकता है और देखो और कोई number 2 में हम क्या add कर सकते 15 एड़ कर सकते हैं, मतलब हम बोल सकते हैं 14 के लिए 3 कुछ भी नहीं है, बस हो गया, तो यह दो logic बन रहे हैं, या तो इन दोनों का difference हो सकता है या तो इन दोनों का addition हो सकता है, इसको अब logic को confirm कैसे करेंगे, आप ऐसे कुछ भी सोचे और मान के चल दी ऐसा नहीं करना है, logic को confirm करने के लिए एक word और चेक करेंगे, तो इसमें देखो, जे का place value कितना होता है, देखो, जे का place value होता है 10, और पी का place value कितना होता है 16, तो 10 और 16 का difference कितना आ रहा है 6, मतलब यह वाला logic तो हमारा गलत हो सामने से, second आखरी से दोनों को add कर देंगे, तो हमारा number पता चल जाएगा, तो यहाँ पर देखो n और v, n कहा है भई, n है 14, और v कितना है 21, तो 14 और 21 कितना हो जाएगा, total 20, 30, 35, 35 हो जाएगा, तो 35 s star, कहां दिख रहा है दोस्तो, 35 s star यह देखो, यह option d में दिख रहा है, दिख रहा है इस वाले को भी चेक करते, k और k, तो k का कितना है भी, k का 11, 11, 11 22 हो जाएगा, मतलब की 22 y hash, तो 22 y hash, गलत हो गया भी यह तो कुछ मैंने गलत कर दिया क्या option A होगा, 36 s star, देख लेते हैं, शायद मैंने गलती कर दिया होगी n और v का total करने में गलती कर दिया क्या मैं, v का 21, n का 14, star और 15 35, 35 ही तो हारा है, यार, v का 22 है क्या, अच्छा, v का 22 है, सौरी, ठीक है, भी मैं बूला, क्या गलती कर रहा हो, v का 22 है, दोस्तों, 21 जैसा दिख रहा है, ठीक है, इसलिए गलती हो गई, तो यह हो गया, 22, 22 को एड़ करेंगे, तो 36, तो अगर यह 36 है, तो 36 s star कहां पर 22 y hash, 22 y hash, option number A, आपका right answer, मिल गए 2 number, तो 2 number के लिए इतनी मशक्कत मेहनत करनी पड़ सकती है वही, एक्जाम में, उमीद करता हूँ, सभी को समझ में आया होगा, अगर P.O. लेवल का एक्जाम है, तो बिल्कुल इस लेवल के question आपको 2 number के लिए मिलेंगे, इससे कम की उमीद थोड़ नहीं, मतलब miscellaneous जिनको बनाना है, जो puzzles नहीं बनाते हैं, तो आप इस टाइप के questions आपको बनाने पड़ेंगे, अगर आप चाह रहे हैं कि आप puzzles छोड़कर miscellaneous बनाएं त और अगर पजल बनाओगे तो बहुत अच्छी बात है, यहां 57 number तो मिलेंगे, एक question और देखते हैं दोस्तों समय वैसे कम है थोड़ा सा पर कोई बात नहीं देख लेते हैं, देखें कि बाद में करें, करने एक question और, काफी लोग यहस बोल रहे हैं, चलो एक और करते हैं, तो यह इसका answer है दोस्तों, एक बार match कर लीजेगा आप लोग, यह देखो, 36 हैसे star, 22 वाय हैश, hence option A is correct, तो option A हमारा correct है बिल्कुल, आगे चलते हैं, दोस्तों यह clear नहीं दिख रहा होगा, तो यह मैं फिर next class में ही करवाऊंगा, क्योंकि यह थोड़ा सा clear नहीं है, एक बार आप लोग चेक करके बताओ, आप लोग को दिख रहा है, visible तो है, ऐसा तो नहीं बोल सकते कि बिल्कुल ही नहीं दिख रहा है, तो दिख तो रहा है, मैं भी YouTube पर ही देख रहा हूँ, तो दिख तो रहा है, तो चलिए जिनको दिख रहा है, clearly आप लोग try करिए, इस type के question दोस्तों यह जो है, यह एक नंबर के लिए आता है, one mark, इस type का input output देगा, तीन question आपके पूछे जा सकते, तो इसको जल्दी से बनाने की कोशिश करी, मैं तब तक ABCD लेगे देता हूँ, यहाँ पर उसकी जरुवत पढ़ सकती है, क्योंकि, करिंध मुझ मुझ करें देदा दे ऑ्राष्ही जरुब है, एल और में वोट रुटा सकते हैं, क्योंकिते हैं, जिसके रिए आता है, मुझ करिंध के और आपके आता है, आता है, तो दोल्या ह פ कि अगर आप कि अगर आप कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि इस जिनको लग रहा है कि क्वेशन हो चुका है तो कोई बात नहीं फिर से बनाओ क्योंकि पैटर्न याद नहीं रहता है अगर याद है तो अच्छी बात है नहीं याद है तो एक बार फिर से बना लो कि अगर गजर और भी कोई पिर से बनाओ कि अगर आप अगर कि अगर याद झाल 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 कि इतने बज़े से क्लास है एप पर पर दस बज़े और ग्यारा बज़े दो क्लास होगी मेंस लेवल रीजनिंग की ऐसे ही नए पैटर्न के कुछ-कुछ क्वेशन्स मैं करवाऊंगा आज दस बज़े और ग्यारा बज़े दस बज़े की क्लास थोड़ा पांस साथ मिनेट लेट हो सकती है क्योंकि ये वाली क्लास स्टार्ट हो रही है अब दभी ये वाली क्लास का था फोड़ा सट्सर में लगेगा काफी लोग के मैसेज आ रहे हैं आल स्टैब्स डण काफी लोग डण लिख रहे हैं दीपक जी तो सीधा आंसरी दे देते हैं ऑप्शन सी तो चलो स्टार्ट करते हैं कि देखो दोस्तों यहां पर क्या करना है आपको इन्पूट आउट्पूट और कोडिंग डिकोडिंग को दोनों को मिक्स करके दे दिया गया है यहां पर इस टाइप का क्वेश्चन आया था आईवी पीएस पी यो एक्जाम में दोजार उननिस में जातक मुझे याद है करके जाते हैं पर एक्जामिनर थोड़ा सा एक लेवल उपर वाला था तो उसने दोनों को मिक्स करके दे दिया इस टैप का क्वेश्चन तो समझना है कि क्या हो रहा है यहां पर प्रेज दिया हुआ है फ्रेज से स्टेप बनेगा स्टेप बनेगा फिर उससे थ्री बनेग उससे फोर बनेगा आपको यहां पर दे रहा है वाट विल बी दा कोड फॉर कॉटन फैब्रिक लाइट तो जो भी आपको यहां पर क्वेश्चन देगा उसको आपको स्टेप वन स्टेप टू स्टेप ट्री स्टेप फोर करके जो भी आंसर आ रहे हैं मतलब इतना बड़ा प तो नहीं हो सकता दो नंबर बोल देते हैं इसको दो मांक के दो या दो क्वेश्चन आ सकते हैं दो मांक के आने कि टोटल हो जाएगा दो और दो चार नम या फिर ऐसा भी हो सकता है दो नंबर का एक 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 नंबर का हो सकता है तो टोटल तीन नंबर का हो गया या पांच का हो सकता है दो दो एक जो भी है डिपेंड करता है कि लेवल क्या है तो इसको देखते हैं और समझते हैं यहाँ पर क्या करना है हमको रफ नोट बुक्स तो रफ नोट बुक्स को देखो दोस्तों यहाँ पर हमको कैसे समझ में आ सकता है note देखो चार लेटर का है, यह FOTM चार लेटर का है, तो मैं इसको यहाँ पर लिख लेता हूँ, N O T E FOTM तो इसमें क्या किया है दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से देखो, E के बाद F आता है, तो यह देखो E के बाद वाला F हो गया N के पहले M आता है, तो बोल सकते है, N के पहले M हो गया, बाकी बीच का वैसा का वैसा ही है, ऐसा हो सकता है तो चलो देखते हैं, चेक करके B के बाद क्या आता है दोस्तों, देखो B के बाद आता है C कुछ भी नहीं है, यह तो होई नहीं रहे, और कुछ होगा logic ठीक है ठीक है ठीक ठीक है देखो दोस्तों कि यहां पर क्या करना था के nй के पहले m आता है और इक के बाद एफ आता है ना अच्छा वावेल है तो बाद वाला चेक करना है दोस्तों ऐसा हो सकता ठीक है अगर वोवेल है तो बाद वाला चेक करना है तो अगर यहाँ पर B को देखोगे तो B के पहले क्या आता है A यह देखो A हो गया B के पहले A आता है तो A हो गया S के पहले क्या आता है S के पहले यह देखो S के बाद में क्या आता है T आता है तो यह T हो गया थोड़ा लॉजिक मुझे नहीं समझा रहे, रुको एक मण देखने दो इसको देखते हैं, आर और एच दिया हुआ है ठीके तो इसको हम थोड़ा सा चेंज करके लिखते हैं पहले तो उपोजिट ही लिख लेता हूँ मैं बाद वाले को पहले लिख लेते हैं और आर को इधर लिख लेते हैं इसका क्या हो जाएगा बी और एस और नोट का क्या हो जाएगा ई और एन अब देखो इनके code क्या, क्या बन रहे है, IQ, रफका इसका क्या बन रहा है, books का, A और A E और N, इसका क्या बन रहा है, F और M अब देखो इसमें क्या हो रहा है, H के बाद आता है, I मतलब प्लस 1 R के पहले आता है, Q मतलब माइनस 1 S के बाद आता है, T मतलब प्लस 1 इसमें माइनस 1 E के बाद आता है, F प्लस 1 N के पहले आता है, M जो प्लस 1, मैनस 1 करना है, ये लोजिक रे हो गया हमारा तो अगर हम इसकी बाद करें, cotton fabric light की, तो क्या हो जायेगा दोस्तों प्लस वन माइनस वन के according अगर आप देखोगे यहाँ पर तो जल्दी जल्दी बना लो भई इसका क्या हो जाएगा logic cotton में देखो क्या हो जाएगा N और C दिया हुआ है N और C उसके बाद देखो fabric में क्या दिया हुआ है C और F T और L यह तीन दिया हुआ है बीच के जो भी letters आपको दिखरे है वो same रहेंगे N में क्या करना है प्लस वन करना है N प्लस वन करोगे O हो जाएगा C में माइनस वन करोगे तो B हो जाएगा C में प्लस वन करोगे D हो जाएगा F में माइनस वन करोगे E हो जाएगा, T में प्लस 1 करोगे तो U हो जाएगा, L में माइनस 1 करोगे तो K हो जाएगा, तहीं है बिल्कुल Step 2 को देखते हैं, बीच में पूरा सेम आएगा जो भी लिखा हुआ है बीच के जो भी letter है, O, T, O, यहाँ पर A, B, R, I, G, T सब सेम रहेगा, उसके बाद देखो क्या कर रहा है Step 1 हो गया, Step 2 में क्या कर रहा है दोस्तों, देखो, I और Q ठीक है, I और Q O और M O और K कैसे ले रहा है भई पहला वोविल ले रहा है और पहला कॉंसोनेंट ले रहा है, ठीक है, देखो, ध्यान से सुनो भई इधर से पहला वोविल जो भी होगा उसको ले रहा है, इधर से जो भी पहला कॉंसोनेंट होगा उसको ले रहा है तो अगर हम यहां पर बात करें कि पहला वॉवल क्या है यहां पर यह देखो आई दिख रहा है आपको इधर से पहला क्यू दिख रहा है इसलिए आई क्यू ले लिया इसमें पहला वॉवल आपको ओ दिख रहा है इधर से पहला वॉवल ओ दिख रहा है इधर से अगर पहला क के दिख रहा है तो और के को ले लिए समझ में आ गया अब मैं इसको नोट नहीं कर रहा हूं दोस्तों आप लोगो बना लीजेगा इसमें देखो वावल पहला आई था कॉंसोनेंट डी था आई और डी हो गया इसमें देखो पहला वावल ई है इधर से कॉंसोनेंट के है तो ए और के को ले लिया एक और देख लो वावल यू यह पी तो यू पी हो गया यहां वावल यू और इधर कॉंसोनेंट सी तो यू सी और इधर से ऐल तो एल हो गया कि primeiro देखो यह जितने भी लीटर है प्लस टू इस नम्बर आफ यह उडियों कि वीट लेटर प्लस टू कर रहा है इसमें टोगे है इसप om0 3去 में किया करना है I, J, K, Q, यह पहले P, मतलब ऐसा बोल सकते है, Plus 2, Minus 1, देखते है, O में Plus 2 करेंगे तो Q होता है, ठीक है, M में Minus 1 करेंगे तो L थीक है, विल्कूल यह गोगो into 1 बोल सकते है, यहां पर Plus 2 Minus 1 हो रहा है, Bה, I में Plus 2 करोगे तो, कि मैं माइनस वन करोगे दो बार इसने डॉलर में कर दिया है एसने डॉलर में इन अधी कर दिया है और यह और ठीक है, डॉलर जो है, ये देखो, दो बार यहाँ पर और दिख रहा है, तो दो बार डॉलर दिख रहा है, मतलब और जो है, वो डॉलर के लिए हो गया, even के लिए add the rate हो गया, clear है सभी को, इसके बाद देखो दोस्तों, लास्ट स्टेप में क्या कर रहा है, जो, लास्ट स्टेप में क्या कर रहा है, इसमें दोस्तों, देख कर तो यह लग रहा है, कि जो सबसे कम sign use हुआ है, वो use कर रहा है, जैसे कि यहाँ पर देखो, यह add the rate दिख रहा है, एक ही बार, दो बार डॉलर दिख रहा था, तो डॉलर वाले को काट दिया, इसको add the rate को ले लिया, इसमें दो बार add the rate यूज़ हुआ है, तो डॉलर वाले को ले लिया, इसमें दो बार डॉलर यूज़ हुआ है, तो add the rate वाले को ले लिया, यह हो सकता है, अब Q और L को देखेंगे कि L और R कैसे आ रहा है तो Q के बाद आ रहा है R Q के बाद आ रहा है R मतलब प्लस 1 कुछ और होगा लॉजिक ओपोजिट प्लस 2 ती ओपोजिट क्या होगा यार अच्छा ठीक है सबका यूस किया है भई तो अतरंगी है भई देखो क्या किया है थोड़ा लॉजिक लगाओ दोस्तों जूजिट जो यूस किया है आजयसे इसमें ढेरेट को यहाँ पर यूस कर लिया है तो अगर लूकर जो बच गया है यह ये ADDRATE इसमें से यूस किया, आप यहां पर देखो W और W दिख रहा है, ए wie V के बाद क्या आता है, X आता है, W प्लस 1 एक definite, X और X आ गया, यहां पर देखो W प्लस 1, X आ गया ये दिखो X आ गया, के के बाद देखो K में प्लस 1 करोगे, L आता है यह देखो L आ गया समझ में आया जिस वाले का यह symbol को यूज कर रहा है उसको छोड़कर symbol वाले को छोड़कर जो पहले-पहले letter K और Q दिख रहा है तो K के बाद क्या आता है L Q के बाद क्या आता है आर तो यह देखो L और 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 उसको को जिसका सिम्मॉल यूज किया है उसको छोड़ कर बाकी जितने भी दिख रहे है ना उनके पहले-पहले लेटर में प्लस वन करके उसने कोड बनाया है तो इस तरीके से आप इसका आंसर निकाल सकते हो दो नंबर का क्वेश्चन इस टाइप का भी आता है एक्जाम में हर बा इसी के साथ खटम करते हैं यह वाला एक फैस्टिन इसको भी आप लोग बना लजएगा अगर आप लोग पैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं दोब्स तो आनकाली प्लस का सब्सक्रिप्शन लेने